हेलो दोस्तो हिंदी मेरर पर फिर से आपका स्वागत है आज की वीडियो में जो है फिरस्ट एर का सेकंड पेपर हिस्ट्री यह पेपर लास्ट एर का पेपर लेकर रहे हैं और इसके आंसर के लेकर रहे हैं आपके लिए क्योंकि यह जो आंसर की है लास्ट एर के पेपर की य आपके जो 16 तारिक को आपका एक्जाम होना है उसमें बहुत ही helpful रहेगी क्योंकि आपने जो फर्स पेपर देखा है उसमें देखा होगा आपने कि फर्स पेपर से काफी questions आपके जो है एक्जाम में इस बार आए थे तो second paper की आपकी answer के लिए कर आई हूँ वैसे तो student आजकल जो है अपना आप से ही कर लेते हैं सब कुछ सर्च आजकल गूगल पर सम मिलता है लेकिन फिर भी आप मैच कर लीजिए उससे और मैंने काफी मतलब authentic उससे आपके लिए जितनी हिस्ट्री के professor है उनसे पूछ कर आपकी ये जो है सबने हमने मिलकर ये professor ने आपकी history की बनाई ठीक है चले देखते हैं आपके answer क्या क्या है first paper के second paper के जो question से लास्टर जो आए थे और हां student जो है पूछ रहे हैं कि मैंडम जो अभी paper वा उसकी answer की कब आएगी तो answer की आपको सभी subject की मिलेगी जिनकी भी मैंने आपको channel पर तयारी कर आई है मैंने ego history political के मैं दे चुकी हू आपको Hindi के भी दे चुकी हूँ आपका भी ego रह गया है और history का रह गया है तो इन दोनों paper की answer की आपको मैं दूंगी लेकिन अभी थोड़ा बहुत बीजी schedule मुझे 6M की तयारी करानी है उनकी भी query आ रही है क्योंकि उनके exam 16 से सुरू हो रहे हैं तो अभी दो दिन ही बचे ह है उनके और आपने देखा होगा कि अभी English के मैंने screenshot लेकर डाले है जोगराफी का उसमें भी आप लोग बोलते हो कि मैंडम blur आ रहा है तो लगर के एक ही इसका solution है कि आप टेलिग्राम से जाकर अपनी PDF उठा सकते हैं ठीक है बहाँ पर मैं आपकी PDF डाल दूंगी सारे subject की तो उनको आप देख सकते हो चले शुरू करते हैं आपके प्रशन पहला प्रशन होगा देखा होगा मैं option भी नहीं पढ़ते हो सीधे सीधे आपके लिए answer लेकर रही हूं time shortage की वज़से आपका भी time बचेगा और मेरा भी दूसरी बात की answer सीधे सीधे है तो आप जो है इसक सब्सक्राइब की तो यह की अशुखोषने नेक्स्ट है आपका सकसंवत्त कप्रारभुवा 78 इसी है चले देखते हैं खुशान मस्का प्रसेश आशक कौन था तो पाचवे का आपका अंसर है कनिश्क नेस्ट कोशन देखते हैं का संस्थापक कौन था तो कणू मस्का संस् फिर नेस्ट कोशन आपका भारती राष्टे पंचां किस नाम से जाना जाता है तो वह जाना जाता है सकसंवत के नाम से फिर है भारत में निर्मान कला का जन कब हुआ तो यह हुआ था सेंधव काल में नेस्ट कोशन देखते हैं नाइन गुप्त बंश ने किस अबधी में तो उन्हों नहीं किया था 319 से लेकर 500 इस वी तक चलिए आगे देखते हैं हुन आकमन को रोखने वाला गुप्त शाशक कौन था तो ये थे इसकंद गुप्त चलिए एक्सकोशन पर चलते हैं आपके मालविका अगनी मित्रम का नायक कौन था तो ये अगनी नाम से ही है ये थे अगनी मित्र इसके नायक चलिए देखते हैं ट्वैल का क्या आंसर जा रहा है पायान किसके शाशन काल में भारत आया था तो वह चंद्रगुप्त दृत्य के शाशन काल में भारत आया था गुप्त काल का इस्तापक कौन था तो ये थे श्री गुप्त चलिए आगे देखते हैं प्रशन का अंसर क्या जा रहा है किस शाशक ने नालंदा विश्विधाला की इस्तापना की तो यह की थी कुमार गुप्त मेहंदर देखते हैं ने ठीक है चलिए आगे देखते हैं राज तंत्रात्मक ठीक है वी एस इसमित ने किसको भारत का नैपोलियन कहा है तो उन्होंने संद्रगुप्त को कहा है यह प्रश्म वेरी इंपोर्टेंट है आपका शकों का अनुमुलन किसी ने किया तो उनका अनुमुलन चंद्रगुप्त बेत्या ने किया था नेशकोशन हैं सरक गुप्तों की सरकारी भाषा क्याती तो जुकुक ते उनकी सरकारी भाषा संस्कृत थी चल्डे देखते हैं नस करशन क्या कहता है भारते विद्वान जिसने गणित को अलग-अलग विश्य के रूप में स्थापित किया तो यह कौन थे यह थे ब्रह्म गुप्त है ना अब चलते हैं आपके कोशन परियाग प्रशृस्ति का लेख्क कौन था तो प्रयाग प्रश्रस्ति के लेख्का रारिशन थे अब देखते हैं दशमलव परनाली के शुरॉत किक्व प्रतकाल में नच कॉशन्स कालिदास की किसकृति को गिंती विश्व की प्रसिद्द कृतियों में होती है तो वह है पीहृंदू दर्शन के निमले कित्मे से किस पर्णाली पर शंक्राचारे ने नवी शतावधि में भाश्य किया था तो एन्हानी क्या था रिक्वेट कोशन औतरभारत का अंतिम हींढो सम्राढ कौन था तो क्वेस्वर इसका पूरा नाम किसे नहीं की तो कादममरी कि रचना बाणभटने की थी सबसे लंबे समय तक चला तो सबसे लंबे समय तक चला था चोल सामराजय ठीक है चलिए नेस्ट कोश्टन पर चलते हैं उत्तर भारत पर सफलता पुर्वा का आकमन करने वाला पहला रास्टर कुट शाशक था तो उत्तर भारत पर सफलता पुर्वा का आकमन करने वाला जो रास्टर कुट शाषक था वहद्रू था नेस कोईशन दिखते हैं खुजराव मंदिरों का निर्माण कराया था ये कराया था चंदेलों ने फिर है आपका वाती पिकोट के वाती धार्न की थी किसने की थी ये ती की थी नरसिंग वरमन ने ठीक है फिर है अल्वार संथ थे कैसे संथ थे वे और अलवार का एक और नाम भी है इनको और क्या कहा जाता है वो भी आप पढ़िए परत्वी राज रासों गरंथ की रचना की थी चंद्रबरदाई ने की थी और यह पूरी नहीं कर पाए थे परत्वी राज रासों को तो इनके पुत्र थे जलर तो उन्हों ने स्कूर्स कर स्यर्मी इसको पूरा किया था चलिए ने स्कोर्स कोशन पर चलते हैं पर नाम हीनिक की गरंथ के रचना की लेकिन आप से प्रकुर्फिर राज रासों हैं वह ऑनुर् масс की ना चलिए नेक्स कोशन पर चलते हैं चालुक्य मुर्थी कला को किस नाम से जाना जाता है तो जो चालुक्य मुर्थी कला है उसे आंद्र करनाटक शैली के नाम से जाना जाता है संगम काल की भाषा थी तमिल अच्छे से पढ़ लिजी ये प्रशन नाश कोशन है लाल चेर के नाम से प्रसीद वह चेर शाशक होन था जिसने प्रशन को ध्यान से पढ़ा करो आप ठीक है कंगी के मंदर का निर्मान पत्तिनी कराया था तो वह है शेन गुट वन ठीक है बड संबंदीत तो यह संबंदीत देखते हैं किसे कहा जाता है इलियड या इलियड होना चाहिए चलिए देखते हैं शिलपादी कारम को ठीक है इलियड चलिए पर चलते हैं आपका ब्रह्मानबादी हिंदुबाद का पूनर जीवित किया गया था यहां पर मैंने देखा कोशन जो इस्ट्री में बन रहे हैं कुछ-कुछ अलग हो जाता है लेकिन पॉलिटिकल हिस्ट्री और आपका शुसलोजी और हिंदी यह चार सब्जेक्ट ऐसे होते हैं थोड़ा मिले जुले होता है आपस में इनका कहीं करक्शन जुड़ा होते हैं प्रशन बनते ही हैं अब यह जो प्रशन में आज करा रहे हैं शंकराचारी ने किया था यह टॉपिक आपको हिंदी में बढ़ने के लिए मिल जाएंगे मिहर भोज पुत्र था किसका था तो इसमें सही विकल्प नहीं दिया गया है सही विकल्प जो है राम भद्र है ठीक है यह कोशन ही गलत है तो चकर लेना आप इसको पाकी फिर है राजपुत रा करनल टाडने अगला कोशन है पालवज का संस्थापक था तो पालवज के संस्थापक थे गोपाल ठीक है चलिए नश कोशन देखते हैं आपका यह कोशन कैसे आ रहे हैं चलिए यह बीच में 35-36 आगे शैद भारत पर अरबों का पहला और सफल आकरमन किसके नेत्रतों में ह हुआ यह बच्चे पीडिया बनाते हैं कोशन लास्टे के देते हैं तो आगे पीछे पेपर हो जाते हैं आंसर आपको कंप्लीट मिलेंगे 50 ठीक है अरब आकण के समय सिंदका शाषप कौन था तो यह थे दाहिर चली आगे चलते हैं सोमनात पर महमूद गजनबी ने कब आ हैं मै ऐसार इक y나 में ऐसकोशन देखते हैं मजुरु दीन को भारत में किस नाम से जाना जाता है मैजु दीन को भारत में किस नाम से जाना जाता है तो यह मौमध गौरी है ठीक है और जो आपके पतफेराज छोहान हैं और जी इन nouveau से संबंदित थे नहीं आपको सारे मिले क्यानवे में मजरुदीन को भारत में किस नाम से जाना जाता है तो यह मौमद गोरी है ठीक है और जो आपके पर्थवी राज चोहान है और जो आपका परत्य राज-रासों है यह सब इन से संबंदित हैं तो प्रशन आपको सारे मिले हैं चाहिए बीच में कुछ और प्रशन आ गए आपके मतलब स्लाइड इदर उदर हो जाती है यह अब जैसे यहां पर थर्टी आ गया फिर इसके बाद थर्टी सिक्स आगे तो प्रशन आप काउंट कर लिना पूरे फिप्टी आपके कोशंट होंगे लेकिन आप इनको त्यारी अच्छे से करना आपको आंसर की मिल चुकी है लास्टी के पेपर की अपने आंसर से मैच कर лीजे और मैंने कहां यह आंसर की हम कई कालिज के प्रोफेसर से आपको डिसकस करके तब आपको आंसर की प्रोवाइट कराते हैं तो अगर फिर भी आपको लगता है कि कोई आंसर सही नहीं है तो आप विद प्रूफ याने के विद प्रूफ का मतलब उसका स्क्रेंशोट भेज़े हैं जिसका आप आंसर चैलेंज कर रहे हैं बाकी सही होने चाहिए सारे आंसर पर हो जाती है गलतियां सभी से होती है पर हमारी तरफ से कोशिश रहती है कि सभी प्रोफेसर की तरफ से यह कोशिश रहती है कि आपको सही आंसर की प्रोवाइट कराई जाए और आपको भी इंतिजार रहता है और कहीं अगी आपको भी लगता है कि authentic answer की आपको मिलती है तो चलिए पसंद आई है वीडियो तो like plus share तो बनता है और आप जो इंतिजार कर रहे हैं वीडियो का तो कल से आपकी तयारी होगी Hindi mirror पर क्योंकि आपको आज मैंने answer की दे दी है कल से में proper way में आपका कल का दिन है आपके पास परसो का दिन है आपके पास और साथवे आपको जो है इसकी answer की तो दे दी है और तयारी भी में कराऊंगी लेकिन जो paper हो रहे हैं उनके answer की के लिए आपको इंतिजार करना पड़ेगा थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा थोड़ा 6 time के exam खतम हो जाए उसके बाद अभी 6 time के exam होंगे उसके बाद 6 time की भी answer की और आप लोगों की भी answer की साथ ही upload होंगी ठीक है चलिए answer की का questions मत करना कोई भी comment box में आप लोग बोलते हैं तो मुझे थोड़ा मतलब अजीब लगता है कि मैं आपको time से provide नहीं करा पा रही हूँ लेकिन मेरा आप से वादा है कि मैं आपको answer की जरूर दूंगी थोड़ा लेकिन उसमें time लगेगा हाँ history की कल से आपकी तैयारे शुरू हो जाएगी और बहुत अच्छे से तैयारी होगी जैसे first paper हुआ था आपका वैसे ही second paper की भी हमारी जिम्मेदारी है और साथ में आपकी भी 50-50 बाटते हैं 200% हमेशा बनता है चलिए करिए like and share और हिंदी मिरार की साथ अपना साथ और प्यार ऐसे ही बनाए रखिए